करणवीर और अविनाश ने सॉर्ट किए डिफरेंसेस। करणवीर ने कहा अविनाश को SORRY। जी हाँ गाइस, जैसा कि हम जानते हैं कि इससे पहले करणवीर और avinashmishra के बीच में एक बहुत ही बड़ी लड़ाई हुई थी, जहां पर दोनों ने एक दूसरे को काफी कुछ कह दिया था। यहां तक कि करणवीर ने तो अविनाश के ऊपर उनके करियर को लेकर भी बहुत सारे कमेंट्स पास किए थे, जैसे कि उन्होंने अविनाश को आशीष के नाम पर कहा था और कहा था कि तुझे तो कोई जानता भी नहीं है और तेरे जैसे 36 को मैं हैंडल कर सकता हूँ। बहुत सारे ऐसे प्रोवोकेटिव कमेंट्स करणवीर कर चुके थे उस लड़ाई में और इसलिए अब उन्हें अपनी इस गलती का एहसास हो चुका है। इसी को लेकर अब करणवीर जाते हैं avinashmishra के पास और उनसे मांगते हैं माफी और कहते ही हैं कि हीट ऑफ द मोमेंट में मैंने बहुत कुछ कह दिया था जो मुझे बाद में रियलाइज हुआ और मैं वेट कर रहा था कि मैं दिल से SORRY फील करूं। मैं अब दिल से SORRY फील कर रहा हूं, इसलिए तुमसे माफी मांग रहा हूं। यहाँ पर अविनाश भी कहते हैं कि मैंने आपकी कोई भी बातें दिल से नहीं ली थी, क्योंकि इस घर में लड़ाई झगड़े तो होते ही रहते हैं। वहीं गाइस करणवीर जो है वो आखिर में जाते जाते ये भी कहते हैं कि अगर तुझे भी कभी भी फ्यूचर में माफी मांगनी होगी तो हम लोग बैठकर सॉर्ट कर सकते हैं और तुम भी माफी मांग सकते हो। वेल, देखकर तो यही लग रहा है कि करणवीर और अविनाश के डिफरेंसेस अब दूर हो गए हैं और दोनों फिर से दोस्त बन चुके हैं। वहीं आप क्या कुछ कहना चाहेंगे इस पूरी अपडेट को लेकर, हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। साथ ही टेलीविजन और Bigg Boss 18 से रिलेटेड हर एक लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।